फस्ट बुक कीती सी की ओदों कोई गाइडेंस नी सी ओदों कोई लिट्रेरी सर्कल नी सी गा ते जदों इनी वदिया गाइडेंस मिल दी रही जड़ा पहला नौवल कमा का रहा दे विचे रुजेवया दे विचे मैं तकरीबन पांच साल चे पूरा कर पाया थी इस वार मैं एक साल पूरा नंगत दी दिता थी अपवां सेकंड पार्ट उदा पूरा करके रिलीस कर चुके है एक साल दे विचे विचे राइटिंग प्रॉसेस दे विच बहुत फरका है जदो पहला लिखदा सी था टूटमा लिखदा सी की गाइडेंस नी थी किने किते लिएक अफ मोटिबेशन भी हुं ती तो रही हो एकोष्णा टूटमा पर तो गाइडनेस नहीं मिल दी, समय नहीं हो दाओं अगला स्टेप के में करा की करा जिड़ा एमोशन्स नो फील नहीं करूगा, वो उस तरह दी कोई शायर नेगटिव गल या नेगटिव स्टोडी लेकर आ साथ है राइटर ता कोई भी बन साथ है, मैं एहो जी दोस्ता नो भी जान दा है, जड़े अपने आप जो बहुत इंट्रोवर्ट है इस तरह दे बहुत ज़ादा फीडबैक्स आँदे है, जन्ना नो इंप्लिमेंट कीता आ जन्दा है सब तो पहला ये फीडबैक्स एडिटिंग, प्रूफ रीडिंग चीह आ जन्दे, ता आप उस टाइम ते एहोदियां गलतियां कड़न दी कोशिश कर दे, उस तो बाद भी कई रीडर्स नो नहीं कुछ गलना सही लग दियां, तब मैं तब बहुत पॉजिटिव वेनल क्र सब नहीं करना सकते हैं, तो कई बार पब्लिशर्ज रिपोर्ट्स लको लेंदे हैं, तो ये पिश्याशिकार जी दर्शिकांदा स्वागत है, मेरे नाला जी मौजूद होंगे, नौजवान राइटर मुबारक संदू जी, पिछले साल एना ने एक फिक्शन नौवल लखि सिगा, उना दा पहला नौवल सिगा, ते काफी मशूर होया, काफी एप्रिशेशन मिली, ते एक साल दे वेच उदा दुझ्या एडिशन भी आ जुक्या, आज जे उना दे नाल गालबात करांगे, उना दे सफर बारे, उना दे स्ट्रागल्स बारे, ते इस राइटिंग व मुबारक संदु घार दे आना दनाल गाल बाद, साशिकाल मुबारक जीए, तेन्क उमा जीग, तेंक लमा जीए, आप अृए ते नोवल्स ठीड चूरे, दो, तो दो नोडे सिखने, कि कितने अ Notice, उना जीए, आणीए, किता दा सफर ने एवे वे, से थोड़ी होडी होड जाबी दा आया इस साल February देविच ओधो जड़े लिटरी सोसाइटीज बहुत दिगज परसनेल्टीज हैगी है उनना तो मिनू सिखन दा मौका मिले है उनना नाल मिलके गालबात करन दा मौका मिले है उस तो बाद मिनू चंडीगर लिटरी सोसाइटी दा मेंबर भी बनाया ग इस वार मैं एक साल पूरा नंगन दिता थे आपां सेकंड पार्ट उदा पूरा करके रिलीज कर चुके हैं सो ए बहुत ज्यादा मोटिवेशन मिल दी है जी ते मेरे ख्याल च इस तो वद मोटिवेशन मिलनी सागदी जिन दी मेंनू मिलेगी आपसलोटली काफियां गल्ला इस एक साल दे विचे राइटिंग प्रॉसस दे विच बहुत फारका है जी जदो पहला लिख़ा लिख़डा सी था ओधन लिख़डा सी क्योंकि गाइडेंस नी सी किते ने किते लाक ओफ मोटिवेशन भी हूंदी है किते ला इक उसला तुट दा अपना जो गाइडेंस न तो सार यहां रिकावटाजेडियां है गया है कि तरह नाल सब ख़तम होगी है एथे मैं स्पेशली नाम लोगा शेरी वेक अत्रेजीदा उनना नहीं मेरी फर्स्ट नॉवल रिलीज करवाया सी उनना नहीं सेकंड नॉवल रिलीज कीता है उनना देशो विशिज देनार ते ओ विश्ट नॉवल रिलीज कीता है उननों जीने जीने भी पड़े है उनने जीज जरूर पॉइंट आउट कीती है वी एदे विच फ्लो ज्यादा बेटर मेंटेन कीता है लाग रहा है तो हुदा रीजन यही है कि पहला तुट्वा लिखना पेंदा सी मेंनों हुन मेरा फ्ल इक एदी राइटिंग हुन दिया है आईडियास कि थो मिल देने आइडियास ता सारे आप ही जेनरेट करने पहन दे हैं एता कह नहीं सब्दावी मेंनों किसे स्पैसिफिक स्टोरी तो हो या किसे करेक्टर तो आइडियास मिल दे एजरूर है कि मेंनों लगदा हुन थीज मिल रहे हैं वर्त रहे हैं ता एक कोई फिक्षन तो काटनी है गिए अपने आपच ते इस बुक विच स्पेसिफिकली एक करेक्टर ऐसा भी है जो रियल लाइफ करेक्टर है जीनू में एक फिक्षन दी तरह यूजगी ता ओ कोरा नामदा एक करेक्टर है ता इस तरह देनार नो डाउट आइडियाज रियल लाइफ दे विच्छो अपा जनरेट कार सा दें बट जे बहुत ज्यादा रियल लाइफ नू फिक्षन चले के आवाँगे ता ओ फिक्षन लगोगी ता इस करके फिक्षन जेडी स्टोरी है उनू बरकरार खंदे लेई रियल लाइफ तो थ दे भी तरह दे इमोशन नू आपा फिक्षन विच भी लिखांगे तब पढ़न वाडा होदे ना जरूरर रिलेट करूगा भी यह जरूर फिक्षन है किसे फिक्षनल करेक्टर दी ब्ल हो रही है पर गलता रियल लाइफ ना रिलेटेड है मेरे ना रिलेटेड है किसे ना दा इंट्रस्ट हैगा हलेवी शुप जड़न तरहा पर दा घया हो एक तब आप पढ़न डा अधनली रूज आनकट है महसूस हंद आ क्यूंकि फिसिकल बुक्स आपन कट देखन नो मिल दी है पड़न दी हैबिट एक बहुत चंगी हैबिट है आपनो बहुत जादा सिखन नो मिलदा पड़न दी हैबिट कट दी जा रही है जिनना उम्रादे विच आपनो बहुत पॉजिटिवली मैं इस गाल नो कहूंगा कि हजे भी पड़न विच इंट्रस्टर खन वाली बहुत बहुत लोग हैगे ते ए चीज मिल ला रहे कर ए खतम भी नहीं हो साथी अच्छा मुबारक जी तो आनो याद होगा लास्ट आइम असी जड़ा इंट्रव्यू किता सिगा और स्टूडियो दो विच किता सिगाते जी मैं तुसी किया कि राइटर लेही महौल बड़ा ज़रूरी है इस करके ऐसी आउट्डोर आया है एक कापन किताब सिप्स ओफ स्टोरी तो उसी रेकमेंड किता इस जगा वारे सब तो पहले अंदर चाल दें इस जगा में नो दुखाओ पॉंसेप्ट में नो दुखाओ फिर गलबात कारते है मुबारक जी लबली प्लेस अच्छली वाइब है अक्सर आंदे हो अथे लिखनवास था हाँ जी मैं इथे पढ़न लईवी होना है इथे मिनो लिखनदी आइडिया इस भी बहुत वदिया हो दे मिनो किसे ने एप लेस रेकमेंड की ती सिगी जीडे रीडर्स को रीडर्स हैगे ए सीरियस रीडर्स हैगे उननो पढ़न दे लई जगा लबनी बड़ी मुश्किल हो जानती है अपा कैफेस दे जाने हैं रेस्टरांट से जाने हैं उथे पढ इननने पॉजिटिवली मिनों ग्रीड कीता इस नीरू मैं हैगे एंशुवन सर हैगे बिलकुल कार्दी तरह हो इस कैफे नू चलाओ दे है उननने बहुत पॉजिटिवली ग्रीड कीता मिनों कहें दे बुक्स रखो कोई फर्दर हो और कोई साथी सपोर्ट दी लोड है ता इननना पॉजिटिव अपनों कोई ग्रीड करदा है इननना वाम अपन वेलकम होंदा है ते इनना बहुत मोटिवेशन मिल दी उस चीज दी ओ देन गया ते याज देन आया मिरे ख्याल मैं होर के ते बुक रीडिंग प्रेफर नी करदा एक को एक जगा है मेरे कोई नार दो पॉस्त भी ना होवे ता भी में ओंदा जंदा रुक के मैं हमसर होगा नूं मिल जाना है अद्दा गांट है थे बैठके कोई बुक पड़ जाना है यह जड़ा महौल एक राइटर दे लई थे एक रीडर दे लई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ते इस महौल वालिया था और राइटर बन साद है राइटर कोई भी बन साद है जिड़ा इमोश्चन नूँ फील नहीं करूगा उस तरह दी कोई शएद नेगटिव गळ या नेगटिव स्टोडी लेकर आशाद है राइटर भी मांदा है दोस्तानूँ जड़े अपने आप चो बहुत इंट्रोवर पर वो गल नहीं हों दी ते, वो जदों कुछ अपना लिख्या हुया शेयर कर दे, वो का वितावा, वो स्टोरीज, कुछ इहोजी हों दी हैं, जडियां मैं अज तक ना सोच सकें, ना मैं केते पड़ी हैं, ता वो राइटर कोई भी बान साद है, वास एक एक ना हों दी है, अंदरों एनरजी और कवाई बानी चाहिए है, बंदे बास एक ठान लवे, कि जो मैं सोच रहे हैं, मैं उन्हें एक फ्लोच लिखना है, कोई भी लिख साद है, जी, क्योंकि एमोशन दी गल हो रही है ते, वो लास्ट बुक केड़ी सी जन्नों देखके, या जन्नों काट रहा है जी, बट हजे भी लिखदा जरूर मैं इंग्लिश है, बट मैं पंजाबी, हिंदी, इंग्लिश, तिन्ने लेंग्वेज जी पढ़ता है, लास्ट बुक जड़ी मेरी सीगी है, उसी राणी जिन्दा, प्रोफेसर सोहन सिंग सीतल जी जी जड़ी लिखी होई है उस्तों अलावा शिवकुमार बटालवी जी दी बुक, उस्तों अलावा अम्रिता प्रीतम जी दी मैतनु फेर मिलांगी, यह वो बुक्स है जड़ी मेरी लास्ट पड़ी है, ताँ, आविसली तिन्ने ही राइटर इन्ने सब्जेक्ट है होजे है, तिन्ने बुक्स होजी ह मैं पड़ी भी काफी साल पहला सी ओदों जदों चड़ दी हुमर जी चुनते हैं तोड़ी हैं तोड़ी है उस तरह नियां फीलेंज आपनों इमोशन ज्यादा फील हो दी है, ताँ, एक कुछ कंसेप्स दे कुछ बुक्स हैगी हैं, जड़ी हैं मैं रिसेंटली पड़ी है जड़ी हैं, काफी देर पहला भी पड़ी हैं पर जड़ी हैं जड़ी हैं मैं कदे पूल नहीं सागता। बुक कंप्लीट करती है तम इन्हों एहोजे राइटर भी जान दे है जवे एक मीने दो मीने दे वेचे अपना कॉंसेप्ट होना नू कलियर होंदा हो कॉंसेप्ट पूरा कर लेंदे बुक पूरी कर लेंदे हां उस्तो बाद एडिटिंग करोना प्रूफ रीडिंग करना बहुत चीजा होना दे वेचे कड़के अपनू दस दे है जी जदेचा पनू इंप्रूफ में दी लोड होंदी है अपना लिख दे एज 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 रिडर पढ रहा है वो अपने दुमाग दे अपना नी पढ रहा है हर पढ़न वाले दी सोच परस्पेक्टिव डिफरेंट ह मुबारिक चीजा कुछ भी इजी नहीं है ते एक राइडर ले की स्टॉगल रहने है राइटिंग दी असी गल करिए मैं राइटिंग दी सब दी स्टॉगल ता इही है कि मेरे ख्याल चा कि लग्खा पिछ यह कि हैं दो किताबायां दास किताबा होंदियां होनगी है जड़ियां एज एज़ा मूवी या एज़ा कोई अगे जन्दियां होनगी हैं जिनना तो अपने प्रॉटेबल बुक कह सा यह थे बिंस्वाची नहीं होसी हैंना कर जो फिर जा रही है हरेक ने अपना बिजनस लोना अपना शेयर भी रखना है मिन्नों जे 15 परसेंट भी एदा मिल रहा है एक कताव दा तो ती कती बती रुपे एक बन दे है ओ वी जे टाइमली अपडेट हुन दे रहने अमेजॉन ते यह जेडे भी नेटवर्क दे थू सेल हो रही है ता हुन ऑन एन एवरेज भी जे अपा ला लिए जे एक बुक दे 30 रुपीज अपा अरनिंग सोर्स ला लिए ता वो ती दा ती हजार तेन लख बनना कदो बनना या कदे बनूगा भी है नहीं वो पॉसिबली नियागा नहीं बन सादा स्पेशली मेरे वरगे राइटर जेड़े है जे रिनाउंड राइटर नहीं है अपा ता शुरुवाती दौर चै ते जादा ता राइटर शुरुवाती दौर ची रहें दे है कि नेक राइटर हो जे जिनना दा मैं आज जे मैं किसे नों भी कमा कि 10 इंगलिश ऑथर्स दे है जिनना ने हरी पॉर्टर लिखी उनना दी मुवी बनी उनना दी कमाई दा कोई आंतनी एदी आज मुवी बन जे तम मैं भी कौंगा वी मेनू बहुत अर्निग होगी बुक तो बट अधर्वाइज मैं जो रियल अर्निग अपनी बुक दी समवज दा हो है फीड़एक ने आज कोई लिखा था है मेरी बुक बाद तो बाद लोग पड़ना मेरे कोड़े बुक है मेरे आस्वे पास से शरकल चदास जाने मेरे तो ही लाएके पड़ना तय मेनों 10 सन्ड के मेरी बुक को ननों के हो जी लगी लगी आँ जिस्किल्ज होन गे इंड मैं लिख की दे न को हइस्थ करने से पाड़द करें दूद्काना मेरे हैं बिना मतलब ही कोई कोई गाले होजी किसे ने कहती तो हो अपनों पिंच कर दे विए एक बुक था मेरी चीज था मेरी बुक है नहीं एक पॉइंट आउट कीती जा रही है पर जे कोई वाकिया ही तुसी मेरी बुक पढ़के कहोंगे भी यह इते आ गलती है यह फिर आ एक सिच करो इस तरह दे बहुत ज्यादा फीडबैक्स ओंदे है जन्ना नूं इंप्लिमेंट कीता जन्द है सब तो पहला यह फीडबैक्स एडिटिंग प्रूफ रीडिंग ची आ जन्द है ता आप उस टाइम ते एह हुदियां गलती हैं कड़न दी कोशिश कर दे उस तो बाद भ पोगथ पॉजटिव नार्न क्रीटिसिंवन नू उन्हा है जि न्गिटव फीडबैक्स ओंब पॉएभिएवथ लिएज़त फीडबैक्स ओंड उ पान बहुत मोटिवेयट कर दा पर नेगर फीडबैक जो हैं आपानू बोहत-बहत कोश सिखन दा कि अपानू केमιο बिल गया, मैं लिटरीरी सोसाइटी ता मेंबर हैं, ता आपनू बहुत तरहां दे फीडबेक्स मिल दे हैं, लग लग पब्लिशर्स दे, एक जड़ी सब तो वद वड़ी आनेथिकल प्रैक्टिस है, जो चल रही है ज़काल, मेरी जड़ी बुक है हुँ मैं आप ता निया बुक्स वे कियां, होन ओधिच उनना ना कोई जैनुएन रीजन हो सागता है, मैं यह नहीं कह रहे हैं, अभी सारे पालिशर्य होजे होनगे, बट फॉर एक्जामपल जड़ी मेरी लास्ट पंजाबी ली बुक्स ही, ओधियां दस बुक्स मेरे अपने वड़े रेचर्च कॉंट्रिब्यूट कीता है, ता मैं भी यह थे गुर्तवारा सहाब जी लाइबरी चे रखा के आऊंगा, ता कि कोई भी आवे ता पड़े, ओ दस कॉपीज मेरी हैं सेल्स रिपोर्ट वे जगदे भी अपडेट नी होई हैं, ता उस तो बाद मैं तकरीबन तिन अपने ब्रदर ने मगवाईयां सी, ता मैं उस तो बाद तकरीबन पंजमी ने निकरन तो बाद कंपनी नो इमेल कीती के ए बुक्स सेल होई हैं, कदे रिपोर्ट वे चाहिए ही नहीं हैं, वो गेंदे भी जे होई हैं, ता रिपोर्ट चाहूं दी हैं, मैं फिर उननो अप अपने ब्रदर नो कया, मैं कैना तब ऐसे बुरा लागदा हैं, पर मैंनो स्क्रीन शॉड पे जो ओर्डर नम्बर दा, ता कि मैं कमपनी नो दस सगा कि वाक्या ये बुक्स सेल होई हैं, उननो ने ओर्डर नमबर पे जिया, एक मिना लेहा ते उस तो बाद मैंनो वाक्या पे जिया, के येस, there was a problem from our distributor's end, ता हुनो वाके distributor दे वलों कोई रह गया, ओला या की हो गया, अपनो ता नहीं पता, पर मेरी dealing सिरफ publisher नार, ता मैं ता publisher नो भी point out कर साथ हैं सगाल वेच, एहो जी यहां चोटीयां चोटीयां बहुत problems रहन दी हैं, कई वार हुन अज का traditional publishing प प्लेटफोर्म्स आज जिकल बहुत चल चुके है, पहला जिरा notion प्रेस सी, उस तो बाद होन मैं paper towns publisher तो release करवाई है, ता है self publishing platforms है, एदिछ आपा initially payment अपने वलों कर दे हैं company नो, अपनिया services दे ले, मेरी book cover दी designing है, interior designing है book दी, ISBN है, copyright है, इस सारियां चीजां एज राइटर म करने हैं बहुत मुशकल है, ता है सारी support में नो publishing house तो मिल जांदी है, कुछ पे करना तो बाद, ता हो जड़ी payment है, कुछ publishers वारे सुनन चौनदा है, क्यों payment land तक बहुत खुश होन दे है, बहुत positively respond कर दे, पर जदो आपा initial payment कर दने, उस तो बाद काम चटे पहनी शूरू हो पर जदो पाद सारी वाल आती है, होन उस लिखन नो चौनदा है के पुश कीता जावे, ओ दे वस्ते ही खुद इन्वेस्ट कर रहा है के कोई गाल नहीं मेरा पैशन है, मैं भी पच्छी ही जार ख़च साग दाएदे, इनिशिव कमाते, ख़च ते कोई गाल नहीं, पर ज तो बाद भी डिले हुंता जावे, डिले हुंता जावे, ता ओ चीज़ां बहुत हर्ट कर दिया है, आपनों थे अनरजी जवाँ खातम हो जाएंदी अस प्रोजेक्ट नू लेके, ते मैं इस चीज़ लिए बहुत ब्लेस्ड फील करना है, पहला भी नोशन प्रेसनल ठीक है, अवरॉल प्रोजेक्ट ठीक रहा, बर चेंज करन कीती है, हुन मैं पॉब्लिशर, डेफिनिटली कोई रीजन्स हो दे पिछे रहे हुंगे, ते हुन पेपर टाउंज पॉब्लिशर है, जैपूर बेस्ड है गया जी, ते इनना ने बहुत पॉजिवली बहुत को अपरेट क ताकि बिल्कुल भी ना रहे है, मैं कल नुए ना कमावे पॉब्लिशिंग हाउस ने कुछ लखो लिया, इनना ने मेरा एमेजॉन पासफ़र्ड लायके, मेरे ही एमेजॉन तो, ए बुक दी एमेजॉन डॉट कॉम ते किंडल वरिजन रिलीज कीती है, तब ओदे चहुन उ अखरी सवाल, राइटर बनन लई या लिखन वास्ते जो भी सोर्स हुनता है, किड़े हैं जे साइट्स ने या जर्नल्स जो एक राइटर नो ज़रूर सब्सक्राइब करने जाहिए है, मैं एक ता Goodreads वेबसाइट हैगी है, एक लौती वैसे था Amazon, Flipkart अपनी वेबसाइट जिनना तो हर तरहने आपनो बुक्स अवेलिबल रहन दिया हर तरहना मेटीरियल अवेलिबल रहन दिया है, बट गुड़रीड ये कैसी वेबसाइट है जी ये ते हर एक ओथर वाकिया ओधराइजड ऑथर है, उको ये नी हैगा वी किसे ने भी अपने अपनो आपनो आपन कीता जावे, तो हुननने अपरूव कीता, तो हुए कुछ प्लैटफॉर्म है जित्वा अपनो बट सपोर्ट मिल दी है, प्लस मेनू जो फील होंदा है, टीचर्स दी गाइडन्स बहुत जादा जरूरी है, अपनो जर्नल्स याँ लिटरी वर्क हो सादा किसे वेबसाइट जो आज भी मेरे टीचर है, याज तो 20 साल पेला मेरे टीचर रहे चोके, जो मैं होनवी मैसेज खोल के दखावाँ, दो दिन पेला मेरे मैं पट्याले बुड़ादल पुछ पड़े हैं जी, ओधो जिडे मेरे प्रिंसिपल सी, मिसिस अमरित औजला मैं, ओनना दा दो दिन मैंनों मैसेज आया है, मुबारक, I am reading your book, ते मैंनों बहुत खोशी हो रही है कि मैं तेरी book रीड कर रही है, जिडे मेरे फर्स्ट क्लास दे विच क्लास टीचर सी, जर्ग मैं, ओ आज तक मैंना ना संपर्क वेच, मैंना दिया ब्लेसिंग्स लेना, कोश भी मैं आवाँ कम क इस तरह दो जिनने भी साइडे टीचर्ज है, मैं अज जता कोना तो सिख ता जेडे अज वी साल पचीस साल पहला मरे टीचर सी, मैं अज जब यंगना तो सिख रहे हैं जी, ओ जी जी सिखनी हैं, ओ मैं किसे जर्नल तो मिननों नी लागदा, मैं सिख साहत हैं जी, तो motivation, ओ learning जो टीचर्स तो थे अपनी फैमिली मेंबर्स तो बुजर्गां तो आपनों मिल दी है। वो कि तो नहीं मिल साधीजे आपनों आपनों कोई रोकी नहीं साधा जीए। तो आपनों कोई रोकी नहीं साधा जीए। Thank you so much मुबारक जी। तो बदिया लगया तो आजनाल गलबाद करके और मोग पावर तो यू और बेस्ट विशिस तो यू फो यू फूचिर प्रोजेक्ट। Thank you so much मैं, thank you. So ji, एक राइटर लई खुराक ते सब तो बड़ी अप्रिसेशन हों दिया कि रीडर्स उनादी बुख पढ़न। अगली बार फिर हाजर हो वांगे जी नए चेहरे देना उदे तक चुड़े रहो साड़ी चैनल देना साशिकार